नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे इस चैनल Garud Dharmarth पर। दोस्तों, अगर आप भी अपनी लाइफ में कुछ नया सीखने की चाह रखते हैं तो इस चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लें। 31 जुलाई 2023 श्रावण मास के चौथे सोमवार पर करें 108 चावल के दाने और दो लौंग वाला ये महाउपाय। जीवन के हर कष्टों से शीघ्र मिल जाएगी आपको मुक्ति। आपकी हर मनोकामना होगी पूरी। भगवान भोलेनाथ के आशीर्वाद से खुशियों से भर जाएगा आपका घर। 186 वर्षों बाद आया है ऐसा सुनहरा मौका। दोस्तों, 31 जुलाई 2023 श्रावण के चौथे सोमवार के दिन अधिक मास की त्रयोदशी तिथि भी है। इसी के साथ आपकी जानकारी के लिए बताते हैं, पूरे 186 वर्षों बाद श्रावण के इस चौथे सोमवार के दिन रवि योग और विषम योग का संयोग बन रहा है। और इस दिन यदि आप शिव पुराण के अनुसार 108 चावल के दाने और दो लौंग वाला महाउपाय कर लेते हैं तो भगवान भोलेनाथ के आशीर्वाद से न केवल आपको अपने जन्म जन्मांतर की गरीबी, कष्ट, दुर्भाग्य, समस्याएं, संकटों से मुक्ति मिल जाएगी, बल्कि आपकी कोई मनोकामना हो, मान लीजिए आप लंबे समय से नौकरी की तैयारी कर रहे थे, आपकी नौकरी अवश्य लगेगी, आपका बंद पड़ा व्यापार चल पड़ेगा, जिस बीमारी से बड़ा परेशान थे उस बीमारी से आपको मुक्ति मिल जाएगी। महादेव जी की कृपा से आपके जीवन में धन आना शुरू हो जाएगा, धन आने के सारे रास्ते खुल जाएंगे। और एक बात को समझ लीजिए दोस्तों, भगवान भोलेनाथ यदि किसी व्यक्ति को अपना आशीर्वाद दे तो उसका साक्षात काल भी कुछ नहीं बिगाड़ सकता है। दोस्तों, श्रावण का पवित्र मास बहुत ही पवित्र मास होता है। इस मास जो भी भगवान भोलेनाथ के सच्चे दिल से पुकारता है, भगवान भोलेनाथ उस व्यक्ति के हर कष्ट को हर लेते हैं और उस व्यक्ति की हर मनोकामना को पूरा कर देते हैं। इसलिए यदि आप चाहते हैं कि भगवान भोलेनाथ की कृपा हमेशा आपके और आपके परिवार पर बने रहे तो शीघ्र ही कमेंट बॉक्स में जाइए और लिख दीजिए ओम नमः शिवाय, हर हर महादेव। और यदि आप भगवान शिव जी के सच्चे हैं तो इस वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। देखिए दोस्तों, श्रावण का पवित्र मास एक ऐसा मास होता है जिसकी हर घड़ी हर पल गंगाजल के समान पवित्र होती है। यदि इस मास कोई भी व्यक्ति भगवान भोलेनाथ की विधि विधान से पूजा पाठ कर ले तो भगवान भोलेनाथ उस व्यक्ति को अपना आशीर्वाद अवश्य देते हैं। लेकिन श्रावण के मास में पढ़ने वाला प्रत्येक सोमवार अपने आप में एक विशेष और खास महत्व रखता है। और आपने देखा भी कि श्रावण के सोमवार का व्रत लाखों की करोड़ों की संख्या में भारत में नहीं बल्कि विदेशों में भी रखा जाता है। और कहा जाता है कि श्रावण के सोमवार के दिन किए गए उपाय का आपको पलट कर के करोड़ों गुना लाभ मिलता है। इस दिन आप कोई भी पूजा करेंगे वो पूजा भी सिद्ध हो जाएगी। और जैसे हम आपको वीडियो की शुरुआत में ही बता चुके हैं, पूरे 186 वर्षों बाद श्रावण के चौथे।
सोमवार के दिन विष्णु योग और रवि योग का संयोग बन रहा है और इस दिन यदि शिव पुराण के अनुसार बस 108 चावल के दाने और दो लौंग वाला महाउपाय कर लेते हैं तो दोस्तों न केवल भगवान भोलेनाथ आपके जीवन के हर कष्टों को जड़ से नष्ट कर देंगे, बल्कि आपकी कोई मनोकामना हो वो एक दिन के ही उपाय से पूरी हो जाएगी। आप बार बार ये अवश्य सोचेंगे कि आखिर 108 चावल के दाने और दो लौंग का उपाय करके कैसे आपको अपने जीवन में एक चमत्कारी और सकारात्मक बदलाव देखने को मिलेगा, कैसे एक ही दिन के उपाय से आपकी मनोकामना पूरी हो जाएगी। तो आपकी जानकारी के लिए बता दो दोस्तों, 108 का जो अंक होता है ये भगवान भोलेनाथ को बहुत ही ज्यादा प्रिय होता है। दूसरी तरफ जो चावल होता है इसको हमारे हिंदू धर्म में अक्षत बोला जाता है। भगवान विष्णु जी हो गए, भगवान शिव जी हो गए, भगवान भोलेनाथ हो गए, इनकी पूजा में यदि चावल का प्रयोग किया जाए तो एक व्यक्ति की मनोकामना पूरी हो सकती है। जो लौंग होता है उसको तंत्रशास्त्र में बहुत ही उत्तम स्थान पर रखा गया है। कहा जाता है कि लौंग का उपाय करके कोई भी व्यक्ति अपने जीवन के हर कष्टों से मुक्ति पा सकता है। इसीलिए दोस्तों 108 चावल के दाने और दो लौंग वाला उपाय यदि आप 31 जुलाई 2023 श्रावण के चौथे सोमवार के दिन करेंगे तो भगवान भोलेनाथ के आशीर्वाद से न केवल आपको अपने जीवन के हर कष्टों से मुक्ति मिल जाएगी, बल्कि आपके ही नहीं बल्कि आपके पूरे परिवार के जीवन में एक चमत्कारी और सकारात्मक बदलाव आएगा। इसीलिए इस वीडियो को लास्ट तक, अंत तक न केवल अपने लिए बल्कि अपने पूरे परिवार के भले के लिए देखिएगा। और यदि आप चाहते हैं कि भगवान शिव जी की कृपा हमेशा आप पे और आपके परिवार पर बनी रहे, भगवान भोलेनाथ के आशीर्वाद से आप अपने जीवन में बहुत उन्नति करें, बहुत ही आगे जाएं, भगवान भोलेनाथ का आपको वो वरदान मिले जिसके बाद आपको किसी भी प्रकार के संकट का सामना ना करना पड़े, तो शीघ्र ही जाइए और कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए वो ओम नमः शिवाय हर हर महादेव। और इस वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा और एक काम कीजिएगा, कमेंट बॉक्स में अपनी राशि डाल दीजिएगा। आपकी राशि के अनुसार कोई भी ऐसा उपाय होगा जिसे उपाय को करके आप कोई भी लाभ पा सकते हैं श्रावण के मास में, वो आपके हम आपके कमेंट के रिप्लाई में बता देंगे। लेकिन मैं आपसे निवेदन था वीडियो लाइक करना मत भूलिएगा। सबसे पहला उपाय जो हम आपको बताने जा रहे हैं, मनोकामना पूर्ति का महा उपाय। आप चाहते हैं कि सिर्फ दिन की पूजा से आपकी मनोकामना पूरी हो जाए तो ये महा उपाय कीजिए जो आपको हम बताने जा रहे हैं। 31 जुलाई 2023, जिस दिन त्रयोदशी तिथि भी है, जिस दिन रवि योग विषकम योग का संयोग बन रहा है और श्रावण का ये चौथा सोमवार का दिन है।
इस दिन आपको व्रत रखना होगा। इस दिन व्रत कीजिए। आपको सुबह नहाने धोने के बाद सफेद कपड़े पहने हैं। सफेद ही कपड़े क्यों? भगवान भोलेनाथ को सफेद रंग बहुत प्रिय है कि पूजा में सफेद रंग का इस्तेमाल किया जाए वो पूजा शीघ्र सिद्ध हो जाती है। अब आपको कुछ चीजें चाहिए होंगी, जैसे आपको चाहिए एक तांबे का लोटा। एक तांबे के लोटे में आपको पूरा गंगाजल भरना होगा। गंगाजल मार्केट में बीस रुपए पच्चीस रुपए का मिल जाएगा। आपने गंगाजल भर लिया। इस गंगाजल में आपको एक सौ आठ चावल के दाने डालने हैं। ध्यान रखिएगा चावल टूटे फूटे ना हो, अक्षत चावल होना चाहिए। अब चाहिए एक दीपक। दीपक में डालना है आपको गाय के दूध से बना हुआ घी। आपको चाहिए दो लौंग। अब आपको भगवान भोलेनाथ के मंदिर जाना। सबसे पहले भगवान भोलेनाथ के मंदिर चाहिए। शिवलिंग पर मुंह उत्तर की तरफ कीजिए और आपको एक लोटा जल चढ़ाना है जिसमें आपने एक सौ आठ चावल के दाने डालना है। अभी आपको भगवान भोलेनाथ के प्रतिमा के सामने जाना है। आपको घी का दीपक जलाना है और इसमें दो लौंग डालना है। आपने दो लौंग डाल दी। अब भगवान भोलेनाथ का बीस मंत्र का जाप एक सौ आठ बार कीजिए। बीस मंत्र कहीं पर लिख लीजिए। श्री शिवाय नमस्तु भैया हम फिर से रिपीट कर दे रहे हैं दोस्तों, श्री शिवाय नमस्तु सिर्फ इतना ही आपको करना है और मान के चलिए इस उपाय को करने के बाद आपकी कोई मनोकामना होगी वो भगवान भोलेनाथ के आशीर्वाद से अवश्य पूरी होगी। मान के चलिए दोस्तों, भगवान भोलेनाथ का आपको वो मिलेगा जिसके बाद आपके जीवन में कई प्रकार के कष्ट जो होंगे वो जड़ से नष्ट हो जाएंगे। दूसरा उपाय जो हम आपको बताने जा रहे हैं वो है कर्ज मुक्ति का महा उपाय। मान लीजिए आपने को कर्जा ले रखा है जिसकी वजह से आपकी रातों की नींद गायब हो गई है, आप ठीक से खाना नहीं खा पाते हैं, आपके जीवन में जो धन आता है वो रुकता नहीं है, टिकता नहीं है और वो भी फिजूल खर्ची में उड़ जाता है। ये देख रहे हैं कि आपके जीवन में आने के सारे रास्ते बंद हो गए, तो ये महा उपाय कीजिए जो आपको हम बताना रहे हैं। यह उपाय करने के बाद भगवान भोलेनाथ के आशीर्वाद से आपके जीवन के हर प्रकार के आर्थिक कष्टों से तो आपको मुक्ति मिलेंगे ही मिलेगी। आपके जीवन में जो धन आएगा उसमें वृद्धि भी होगी। बहुत आसान से उपाय आपको इकतीस जुलाई दो हज़ार तेईस श्रावण के चौथे सोमवार के दिन नहाना है, सफेद कपड़े पहने हैं, कुछ चीजें चाहिए होंगी। आपको एक लोटा शुद्ध जल लेना है। एक लोटा शुद्ध जल लेने के बाद उसमें आपको डालना है तो लौंग। अब आपको एक सफेद कपड़ा लेना है। सफेद कपड़े पर आपको एक मुट्ठी चावल डालना है और इस सफेद कपड़े की पोटली बना लेना है। पोटली बनाते वक्त मौली धागे का इस्तेमाल कीजिएगा। भगवान भोलेनाथ के मंदिर जाइए, शिवलिंग पर मुंह उत्तर की तरफ करके आपको एक लोटा जल अर्पित कर देना है।
जिसमें आपने दो लोग डालना। अब आप ये जो पोटली सफेद रंग की जिसमें एक मुट्ठी चावल है, इस पोटली को आपको शिवलिंग से छुआना है और इसको लाना अपने घर की अलमारी में, तिजोरी में, जहां भी आप पैसे का लेन देन करते हैं वहां पर रख देना है। सिर्फ इतना भरा यदि आपने श्रावण के चौथे सोमवार के दिन कर लिया, जिस दिन रवि योग और योग का संयोग बन रहा है, यकीन मानिए दोस्तों, ये पोटली आपके जीवन के हर आर्थिक कष्टों को सोख लेगी और आपके जीवन में धन आने के सारे रास्ते को खोल देगी। ये है, इस उपाय को करना मत भूलिएगा। और अभी तक हमने वीडियो लाइक नहीं किया है, आपसे निवेदन था दोस्तों वीडियो लाइक कर दीजिएगा। तीसरा उपाय है नौकरी प्राप्ति का महाउपाय। अब मान लीजिए आप लंबे समय से नौकरी की तैयारी कर रहे हैं, आपकी नौकरी नहीं लग रही है और आप इस चीज को लेकर के बड़ा परेशान हैं। आप चाहते हैं कि आपकी नौकरी लग जाए तो ये महाउपाय कीजिए जो आपको हम बताने जा रहे हैं। बस आपको श्रावण के चौथे सोमवार के दिन व्रत रखना है। नहाने धोने के बाद एक लोटा कच्चा दूध लेना है, उसमें दो लोक डालना है। भगवान भोलेनाथ के मंदिर जाकर के इसी से शिवलिंग पर अभिषेक करना है। सिर्फ इतना कीजिए और मान के चलिए आपकी नौकरी लगने में जो भी दोष आ रहे थे, जो भी परेशानी आ रही थी, या उपाय करने के बाद वो दोष भी हार जाएंगे, वो परेशानियां भी हट जाएंगी और आपकी मनचाही नौकरी भगवान भोलेनाथ का आशीर्वाद अवश्य लग जाएगी। तो इस बात कमेंट सेक्शन में शीघ्र लिख दीजिए, ओम नमः शिवाय, हर हर महादेव। अब मान लीजिए आपका दुर्भाग्य आपके पीछे पड़ा रहता है, आपके ऊपर शनि दोष है, साढ़े साती आपकी चल रही है, आपकी ढैया चल रही है, मंगल दोष है, वास्तु दोष है, कैसे भी परेशानी है और कैसा भी कष्ट है, ये महाउपाय की जो आपको बताने जा रहे हैं। और यकीन मानिए जो भी आपके ऊपर दोषी होगा उसका प्रकोप लगभग लगभग ना के बराबर हो जाएगा। महाजी की कृपा से आपके जीवन में हर प्रकार के दुर्भाग्य से आपको मुक्ति मिल जाएगी। आपको बस यही करना है दोस्तों की 31 जुलाई 2023 के दिन आपको व्रत तो रखना पड़ेगा। व्रत रख लिया, अपने आप को एक लोटा शुद्ध जल लेना, उसमें दो लौंग डाल दीजिए, एक सफेद कपड़ा लीजिए, उसमें दो लोटा आपको डालना होगा चावल। अब इस कपड़े की पोटली बना लीजिए, भगवान भोलेनाथ के मंदिर जाइए। भगवान भोलेनाथ के मंदिर जाने के बाद एक लोटे जल से शिवलिंग पर अभिषेक कीजिए। ये जो कपड़ा आप लेकर के गए हैं, जितना आपने दो लोटा चावल डाला।
है, ये मंदिर के पुजारी को दान कर दीजिए। सिर्फ इतना भर आपको करना है। इतना भरा यदि आप कर देते हैं, जो भी आपके ऊपर दोष होगा भगवान भोलेनाथ के आशीर्वाद से बाद दोष हमेशा के लिए खत्म हो जाएगा। आशा है कि आज की इस प्रस्तुति में बताई गई जानकारी आपको अच्छे से समझ आ गई होगी। वीडियो अच्छा लगा हो तो एक लाइक अवश्य कर दें। धन्यवाद वीडियो के अंत तक बने रहने के लिए।